बिस्मिल्ला है रमान रहीम डॉन चिल्डन अकेडमी इस्टूडेंट्स आज मैं आपको उर्दू पढ़ाऊंगी छटी जमात की पेज नमबर 64 खोलिए सबक है साइंस के करिश में इंसानी तारीख का कोई दौर भी साइंस के इल्म से खाली नहीं पत्थरों को रगड़ कर आग जलाने अपने बदन को कपड़ों से ढापने और दीगर चीजों का शवूर हासिल करने से इंसान ने साइंस के इल्म को सीखा गोया हम कह सकते हैं कि जिन तरीकों से इनसान ने अपने शवूर की मन्जिलें तैकी वो तरीके साइंस कहलाते हैं कबलस तारीख का इनसान दर्याओं, समंदरों, सूरज, चांद और सितारों को अपना देउता समझता था जैसे जैसे इनसान ने अकलो शवूर की बुनियाद पर साइंस में तरक्वी की, वैसे वैसे वो समंदरों की गेराईयों में छुपे खजानों तक जा पहुँचा जमीन के सर्बस्ता राजों से परदा उठाने के बाद चांद तक रसाई हासिल की और आज मरीख और दूसी दुन्याएं इनसान की तस्खीर में हैं इनसान ने साइंस की वजाही से समंदर की तह में उतर कर और जमीन के सीने को चीर कर उस में से सोना, हीरे, मोती और दीगर कीमती मादनियाद दर्याफत की और यूँ अपनी जिन्दगी को पुर आसाईश और सहल बनाने का फरीजा अंजाम दिया जो इनसान परिंदे की तरह उड़ने के खुआप देखा करता था आज आवास की रफतार से भी जादा तेजी से उड़ने वाले जहाजों में महवे परवाज नजर आता है ये इसलिए मुम्किन हुआ कि इनसान ने हर दोर में साइंस के इल्म को आगे बढ़ाने की कोशिश की अपनी साइंसी इजादात के सफर के आगाज में इनसान ने पईया दर्याफ्त किया तो एक इनकिलाब बर्पा हो गया महद सफर की सहूलतों के एदबार से ही देखा जाए तो आज का इनसान माजी के इनसान से कोशों आगे नजर आता है उंटों, घोडों, गधों और दूसरे जानवरों पे सवारी करने वाला इनसान सफरी मुश्किलात का शिकार था एक जगा से दूसरी जगा पहुचने में उसे कई-कई दिन लग जाते थे आज के इनसान ने साइन्स की मदद से बसें, कारें, रेलगाडियां और हवाई जहास बना लिये हैं जिन से दिनों का सफर घंटों, घंटों का मिनटों में तै करना मुम्किन हो गया है आज दुनिया का कोई शहर और माशरा साइंस के इन समराथ से किसी तोर से चेश्म पोशी नहीं कर सकता बहमी राप्ता हमेशा से इनसान की दिली आर्जू रही है इस आर्जू की तक्मील के लिए अवल अवल तो उस ने कबूतर को इस्तेमाल किया दूर दरास के इलाकों तक पेगाम रसानी का काम काफी पेचीदा था लेकिन आप टेलिफून, रेडियो, टेलिवीजन, इंटरनेट जैसी इजादात के बाइस दुनिया के एक कोने में बैठा इनसान, दूसरे कोने में बैठे इनसान से ना सिर्फ बाखबर रहता है, बलके उसे बोलता, चलता पिरता देख कर भी, चलता पिरता देख भी सकता है इंटरनेट, मुबाइल फून और फैक्स के जरिये, इनसान अपना पेगाम चंद साथों में दुनिया के किसी भी गोशे में पहुचा सकता है ये महस साइंसी इजादात के बाइस ही मुमकिन हुआ साइंसी इजादात में एक एहम तरीन इजाद बिजली भी है इनसान ने पानी, हवा, कोईले, पेटरॉल और दीगर जराय से बिजली पैदा करके अपनी सनती जरूरतों को पूरा किया है उसके साथ साथ बहुत से आलात भी बिजली के मरहूने मिन्नत हैं इन आलात के इस्तेमाल की वज़ा से इनसानी जिंदगी मजीद सहल और पुर आसाईश हुई है सनतों हर्फत और रोज मर्रा जिंदगी के कमों बेश तमाम आमलात का दारूमदार बिजली पर है सब्ध गर्मी में ठंडी हवा और शदीद सर्दी में कर्म हवा का बंदोबस साइंस ही की बदौलत मुम्किन हुआ है इनसान ने पंखे एर कर्णिशनर और हीटर वगएरा इजाद करके अपनी जिंदगी में सहूलतों का इजाफा किया है बिजली की वज़ा से रातें दिन की तरह रोशन रहती है तिबबी शोबे में भी इनसान पीछे नहीं रहा साइंसी तहकीक के बाइस ऐसी मशीने और अद्वियाद बन चुकी है जिनों ने इनसानी जिंदगी को लाहख खतरात को कम से कम कर दिया है वबाई अमरास अब माजी का किस्सा बन चुके हैं इनसाइंसी इजादात की बदौलत आज इनसानों के जिस्म के किसी बेहिस्से का बड़ी आसानी के साथ ऑपरेशन के जरीए इलाज किया जा सकता है मसनुई दिल तक बन चुके हैं रेडियो थ्रॉपी, एक्स रेज, अल्टरा साउन, एम आराई और दीगर मतादित चीजों ने कैंसर और टीबी जैसे अमरास की तश्खीस और उन पर काबू पाने में काफी मदद दी है गोया हम कह सकते हैं कि साइंस इनसानी जिन्दगी बचाने का बाइस बनी है खेती बाड़ी और जरात इनसान के कदीम तरीन पेशों में से हैं इनसान ने इस मैदान में भी बेश बहा तरकी की है साइंसी जादात ने इनसानी जिन्दगी को बहुत जादा मुतासिर किया है इनसानी जिन्दगी का कोई पहलू ऐसा नहीं जो साइंस के असराश से महरूम हो आज के दौर की हैरत अंगेज जाद कम्प्यूटर ने तो इनसान को हैरत में डाल रखा है कम्प्यूटर के जरिये ऐसे ऐसे काम लिये जा रहे हैं जिन का तसवर भी नहीं किया जा सकता था खलाई तेखीक हो या तिप का शुबा रियाजी का मैदान हो या इंजीनियरिंग कम्प्यूटर हर शुबे पर छाया हुआ नजर आता है इस तरह ये कहा जा सकता है कि साइंस के बगएर किसी भी मैदान में तरकी मुम्की नहीं इसकी एहमिया से कोई भी जी शूर इंकार नहीं कर सकता बच्चों आज कल तो तुम साइंस के दोर में रह रहे हो पहले एक जमाना था कि आग जलाने के लिए माचिस भी नहीं थी लोग पत्थरों को रगड़ कर उससे जो जिंगारिया निकलती थी उससे शाखों को आग लगाते थे तो उन्हें गरमाई मिलती थी कोई चीज़ उस पे रखकर भून सकते थे तो कची चीज़ें कहते थे आग तक जलाने का उनके पास सामान नहीं होता था तन ढपने के कोई कपड़े नहीं होते थे आसताअसता इलम हासिल करते गए आदमी इलम सीखता गया और आसताअसता समझे वो पत्थरों को भी जो उसने सीखा वो एक इलमी था कि पत्थरों को आपस में रगडा जाए तो उससे आग निकलती है चिंगारिया निकलती है वहीं से समझ लो कि साइन्स शुरू हो गई आस्ता साइन्स तरकी करती चली गई यहां तक कि आज इंसान समंदर की तह तक पहुंच चुका है जबके पहले इंसान समंदर चांद सूरज इन सब चीज़ों की वो पूजा किया करता था पहले का इंसान माजी का इंसान और आज उसने नई नई दरियाफ्तें कर ली हैं अपनी आसाइश के लिए बहुत चीज़ें बना ली हैं सहल जिंदगी आजकल का इंसान गुजार रहा है पहले एक जगा से दूसी जगा जाना बड़ा ही मुश्किल काम था कोई सवारी नहीं हुआ करती थी आज देखें आप जहास से मिंटो सेकंडों में बसें कारों रेल गाडियों से आप मिंटो सेकंडों में दूर दूर का फासला तै कर लेते हैं बिजली से आप देखें आप रात को अंधेरा नहीं होता आप रात में भी जो काम चाह रहे होते हैं आप कर लेते हैं इसी तरह सनत तो हर्फत में इतनी जादा तरकी हुई है इतनी मशीने बन गई हैं आपको गर्मी नहीं लगती है एर कंडिशन आप चला लेते हैं सर्दि एक्सरेज हैं, अल्टरासाउन हैं, माराई हैं, इससे मुक्तलिफ बिमारियों का पता चल जाता है, अद्वियात हर चीज़ की आ गई है, खेती बारी के और जरात के नए औजार आ गए हैं, पहले इनसान खेत में खुद हल चलाता था, इतना टाइम लगता था, आज ट्रेक् का ऐसा फेलू नहीं है, जहां साइनस के असर अभी तक पड़े हूँ, असलसे एहम इजाज जो है, साइनस के शोबे में, वो तो कंप्यूटर है, हर चीज़ से मिंटों सेकंडों के अंदर, तुम हर चीज़, हर शोबे, हर जगा, हर चीज़ को तुम उलम कर सकते हो, जो माल तुमात हासिल करना चाहो, कम्प्यूटर के जरीए तुम हासिल कर सकते हो, अब ये कहा जा सकता है, कि साइन्स के बगएर किसी भी मैदान में अब तरकी मुम्किन ही नहीं है, साइन्स की मिलाशुबा बड़ी एहमियत है, इस्टूरेंट्स पहले आपको काम दिया गया है, वो पढ़ा दिया गया था, समझा दिया गया था, तमाम मजामीन पढ़ाए गए थे, उन सब को घर पे दोराते रहिए, पढ़ते रहिए, याद करते रहिए, रिवाइस करते रहिए, मैद्स की प्रैक्टिस करते रहिए, अपने वक्त को बिलकुल जायर ना करें, होमवग करें बहुत साफ सुत्रा दिल लगा करें खुद अपने हाथ से करें किसी बड़ी बाजी से या टुशन की टीचर से बिलकुल काम नहीं कराएं और छोटे अपने बेहन भाईयों पे भी आप लोग तबज्जे रखिए क्योंकि स्कूल बंद है चोटे बच्चे भूल national जायें अपने साथ याद कराया करें अभी मैंने आपको सबक पढ़ाया साइंस कि करिश्मे उस से मुतालिक आपकी मिसने आपको सवाल दे दीए है आपकी कौपीज पर आकर आप ले कर जाएं अपना होंवर्ग और पिछला होंवर्ग जमा करा कर जाए ये ताकि चैक हो जाए पहला सवाल आपको दिया गया है साइंस के करिश्मे का इनसान पहले सफर किन सवारियों पर करता था इनसान पहले सफर उंटों, घोडों, गधों और दूसरे जानवरों पे किया करते थे दूसरा सवाल आपका है साइंस की पहली इजात क्या चीज़ ठहरी साइंस की पहली इजात पईया ठहरी स्टूरेंट इन वाहित की आप जमा बनाईए आपकी टीचर ने आपकी कॉपीज में दिया है आकर लेका जाएए तस्वीर, तसावीर, फर्स, फराइस, खलीफा, खुल्फा, बालिख, बालगान, खिद्मत, खिद्माद, इक्तिलाफ, इक्तिलाफाद, मुझकर के ये मुञनस बनाने के लिए आपको हुमवक में दिये गए हैं मुलाजिम, मुलाजमा, अंग्रेज, अंग्रेजन, बाप, मा, समधी, समधन, गुलोकार, गुलोकारा, खालू, खाला, आप, इस्टूडेंट मजबून घर में याद करिए, कुतुब बीनी पर, आपको मजबून, ये जब स्कूल खुला था, तो आपको ये लिखवा दिय गया था, आपकी कौपियों पर मौजूद है, इस्टूडेंट्स याद करते रहिए, खासकर आप लिखने की मर्श जारी रखिए, अगर आप इतने दिन में आपकी राइटिंग स्पीड नहीं रही, तो आप इमतहान देना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इ राइटिंग स्पीड स्लो हो गई, लहाजा हर चीज़ याद करिए, खासकर आप घर में इमला की मश्क जरूर करते रहिए, ताकि आप लिखना भूल ना जाएं, इमला अगर नहीं आएगा तो आप मसमुन कैसे लिखेंगे, अपने सवालात के जवाबात कैसे लिखेंगे, अगर आप अलफाज लिखना भूल गए, घर पे अपने वक्त को इस्तमाल कीजिए, कामों में, अच्छे कामों में, बुरे कामों से बचें, इस्टूरेंट बहुत से बच्चों की, अभी तक स्कूल की फीस जमा नहीं हुई है, वालदा से कहिए, स्कूल में फीस लाकर जम कराएं.